दोस्तों, आप सबको एक शेर सुनाता हूँ। अगर ना हो जेब में पैसा तो ना पढ़ना, ये सीख दिया है। और इस बार फीस रिफंड नहीं किया, योगी जी ने भीख दिया है। जी हाँ दोस्तों, इस बार जो UP Scholarship के नाम पे बच्चों की फ़ीस रिफंड हुई है, वो भी ख़ास तौर पे अगर हम पीजी कोर्स की बात करें, पोस्ट ग्रेजुएशन कोर्स की बात करें, वो भी ख़ास तौर पे हम अगर लखनऊ विश्वविद्यालय से एफिलिएटेड कॉलेज के MEd कोर्स की बात करें, तो इस बार MEd कोर्स में पढ़ने वाले बच्चों का फ़ीस रिफंड नहीं हुआ है। उनको उनकी औकात बताई गई है कि सरकार में शिक्षा से जुड़े लोगों का क्या हैसियत है, क्या वैल्यू है, और फीस रिफंड के नाम पे उनकी हैसियत के साथ मजाक किया गया है। लखनऊ विश्वविद्यालय से एफिलिएटेड कॉलेज में पढ़ने वाले MEd के छात्रों की फ़ीस कितनी रिफंड आई है, आपको जान के हैरानी होगी। चालीस हज़ार यहाँ का ईयरली फ़ीस है और फीस कितना रिफंड हुआ है दोस्तों, मैं आपको एक स्टेटस दिखाता हूँ। इस स्टेटस को देखिए, फिर आपको लगेगा कि ये फीस रिफंड नहीं, यकीनन विद्यार्थियों के साथ मजाक किया है। और ख़ासतौर पे वो लोग जो अगली बार ये सोचते हैं कि मैं MEd का कोर्स करूँगा या करूँगी, एडमिशन लेने के बाद मैं पढ़ूँगा या पढ़ूँगी, पैसे कहीं से मैनेज करके scholarship आने के बाद अगर आप रिटर्न करने का सोच रहे हैं तो एक बार देखिए कि कितना फीस आपका रिफंड हुआ है। तो इस बार का ये scholarship स्टेटस है दोस्तों, आप देखिए कि फीस रिफंड अमाउंट कितना है, दो हज़ार एक सौ पचपन रुपये, यानी कि इक्कीस सौ पचपन रुपये फीस आपके रिफंड हुए हैं। ये फीस रिफंड हुआ है। सोचिए इक्कीस हज़-, इक्कीस सौ पचपन, इक्कीस हज़ार नहीं, मैं इसका दस बार देखा, बीस बार देखा कि कहीं ये इक्कीस हज़ार तो नहीं है, लेकिन जी नहीं, अकाउंट में भी जो पैसे क्रेडिट हुए हैं वो भी मात्र इक्कीस सौ पचपन रुपये, दो हज़ार एक सौ पचपन रुपये। और एक साल की फ़ीस कितनी है, चालीस हज़ार रुपये। दो सेमेस्टर में एग्जाम्स होता है, एग्जाम फॉर्म की जो अमाउंट लगती है वो हर सेमेस्टर में लगभग पैंतालीस सौ से पाँच हज़ार लगता है। एक सेमेस्टर का पैंतालीस सौ रुपये एग्जामिनेशन फॉर्म लगता है। दो सेमेस्टर की अगर हम एक साल की बात करें तो लगभग नौ से दस हज़ार रुपये एग्जामिनेशन फॉर्म का लगता है। उसके बाद चालीस हज़ार आपको ट्यूशन फीस देना पड़ता है। एडमिशन्स के बाद आपको चालीस हज़ार रुपये दोनों सेमेस्टर का एक साल का कोर्स फीस देना पड़ता है, लगभग पचास हज़ार रुपये की फीस। और फीस रिफंड कितना हुआ, इक्कीस सौ, दो हज़ार एक सौ पचपन रुपये। जी हाँ, ये यकीनन छात्रों के साथ एक मजाक किया गया। और जब ये अमाउंट आया तो लोगों ने मुझे बताया, मेरे बच-, दोस्तों ने बताया, बच्चों ने बताया कि ये फीस रिफंड हुआ है। मुझे लगा कि शायद ये पहली किस्त होगी या फिर scholarship होगी, फीस रिफंड बाकी है। लेकिन जब ये स्टेटस शो करने लगा तो ये बात क्लियर हो गई कि यही वो फाइनल अमाउंट है जो सरकार देने वाली है छात्रों को फीस रिफंड के नाम पे। वही सरकार जिसके पास लाखों और करोड़ों रुपए होते हैं अपने सरकार के गुणगान एडवर्टाइज करने के लिए, चाहे वो सोशल मीडिया हो, चाहे वो यूट्यूब हो, चाहे वो प्रिंट मीडिया हो, चाहे वो न्यूज़ मीडिया हो, हर जगह अपनी बड़ाई करने के लिए जिसके पास लाखों करोड़ों रुपए होते हैं, scholarship और फीस रिफंड के नाम पे चालीस हज़ार फीस के अगेंस्ट में कितने पैसे रिफंड किए गए हैं, दो हज़ार एक सौ पचपन रुपये। तो ये सरकार की हैसियत है, ये सरकार हमें देना चाहती है, ये सरकार वो अमाउंट दे रही है बच्चों को पढ़ने के लिए।
ये वीडियो मैं क्यों पढ़ा बना रहा हूँ? मैं ये वीडियो इसलिए बना रहा हूँ कि अगर फ्यूचर में आप MEd करना चाहते हैं तो एक बार ये देख लीजिए। आप ऐसा बिल्कुल मत करिए कि आप MEd नहीं करिए, MEd करिए, मजदूरी करिए, कहीं मेहनत करिए, पैसे का इंतज़ाम करिए, scholarship के भरोसे आप रह के मत, मत MEd करिएगा, क्योंकि आपको एट the end आपको एक केवल निराश होना पड़ेगा, ना उम्मीद होना पड़ेगा और आपको उस समय तकलीफ होगी। इसलिए मैं आपको पहले ही अवेयर करा देता हूँ कि ये सरकार हमें फ़ीस रिफंड के नाम पे पैसे देती है। कितना? 2155 रुपये, और ये 100% श्योर है कि यही वो अमाउंट आया है। मैं एक चीज़ और करेक्ट कर दूं, इसके अलावा कुछ लोगों के 3000, कुछ लोगों के 4000, 6000 और जहाँ तक मैक्सिमम है 7 से 8000 रुपये भी आए हैं। किस बेस पे आए हैं नहीं पता, लेकिन ये जो आप स्टेटस देख रहे हैं ये स्टेटस भी 100% सही है, माइनॉरिटी कैटेगरी से भरा गया है और इसके भी फीस कितने आए हैं 2155 रुपये। एक मेरा दोस्त है जो MEd करता है लखनऊ विश्वविद्यालय से एफिलिएटेड कॉलेज में, S C S T category से बिलोंग करता है, उसकी भी scholarship जो रिफंड आई है लगभग 4 से 5 हज़ार, उनकी भी फुल फीस रिफंड। आज तक मैंने जितने भी scholarship देखे थे, चाहे वो ग्रेजुएशन की बात करें, चाहे वो बीएड की बात करें, at least S C S S T category के फुल फीस रिफंड हो, फुल नहीं तो कम से कम 50% 60% तो फीस रिफंड होता ही था। पहली बार मुझे इस सत्र में देखना पड़ा कि scholarship और फीस रिफंड के नाम पे भीख, दान और एहसान किया गया है बच्चों के ऊपर, वो इतने कम अमाउंट आए हैं पहली बार, पता नहीं किस लेवल से दिया गया। बीएड वालों की scholarship आई है जितनी आती थी, लेकिन MEd वालों के साथ बखूबी मजाक किया गया है और मुझे नहीं लगता कि इसके बाद कोई किस्त आने वाली है, क्योंकि जब साफ तौर पे इस तरीके का स्टेटस आपको scholarship के फॉर्म पे दिखाई देगा तो फिर आप क्या ही सरकार से उम्मीद करेंगे। लोकतांत्रिक देश में सबसे दुखद बात यह है, एक विद्यार्थी का मुद्दा, एक विद्यार्थी की बातें कभी राजनीतिक मुद्दा नहीं बनती, कभी ना चुनावी वादे में आते हैं, ना कभी किसी सरकार के मैनिफेस्टो में आते हैं, और ये एक चिंता के विषय। अगर आप स्टूडेंट हैं, हम स्टूडेंट हैं, हमारे घर पे स्टूडेंट, सब हर एक परिवार, कोई ऐसा परिवार नहीं होगा जहाँ पे कोई स्टूडेंट ना होगा, लेकिन आपसे जुड़े मुद्दे कभी किसी सरकार के मैनिफेस्टो में नहीं आते। क्यों नहीं कोई सरकार ऐसी आती है जो घोषणा करती है कि अगर हमारी सरकार बनती है तो हम एटलीस्ट लड़कियों को तो पढ़ाई फ्री कराएंगे। तो दोस्तों ये हाल है हमारा। अगर आप भी, आप में से कोई भी MEd फ्यूचर में करना चाहता है तो सोच समझ के करिएगा, करिएगा ज़रूर। सरकार जो ये कम पैसे दे रही है उसको सबक सिखाने के लिए ही सही, चाहे वो आप मजदूरी करके करिएगा, पैसे बंदोबस्त करके करिएगा, कहीं दूसरे जरिए से कमा के करिएगा, लेकिन अगर आपको पढ़ने का शौक़ है तो करिएगा ज़रूर। सरकार अगर पैसे नहीं देती है तो फिर भी आपके अपने पढ़ाई को मत रोकिएगा। मैं फिर भी एक रिक्वेस्ट करूँगा कि करिएगा ज़रूर। Let's see कि कितनी scholarship नेक्स्ट ईयर आती है, मगर हाँ ये सच्चाई है कि इस बार की scholarship इतनी ही आई है। बड़ी दुखद के साथ और सरकार के नाखुशी के साथ, सरकार को अपनी कड़ी प्रतिक्रिया देने के साथ मैं इस वीडियो को समाप्त करूंगा कि बिल्कुल ही एक मजाक रहा है। हमें बहुत उम्मीद थी, हमें scholarship से बहुत ज़्यादा उम्मीद थी कि इससे अच्छा अमाउंट आएगा, एटलीस्ट इतना तो आए कि हम अपने नेक्स्ट सेमेस्टर की फ़ीस दे सकते हैं।
एक सेमेस्टर की फ़ीस लगभग सोलह से सत्रह हज़ार होती है, ठीक है, सोलह से सत्रह हज़ार, क्योंकि पूरे साल की देखेंगे ना, MEd के दो ईयर की बात करें तो फर्स्ट ईयर में चालीस हज़ार और सेकेंड ईयर में तीस हज़ार होती है, पूरे साल की बात करें। लेकिन एक सेमेस्टर तो छोड़िए, वो, वो एग्जामिनेशन फॉर्म के पैसे भी, भी आधे पैसे आए हैं, दो हज़ार एक सौ पचपन रुपये, जहाँ पे पूरे साल की फ़ीस चालीस हज़ार होती है, और ये हमारा फ़ीस रिफ़ंड आया। खैर बहरहाल मैं आशा करता हूँ कि जो लोग की scholarship इतनी भी आई है वो अब इसमें क्या ही करेंगे, इंतज़ाम करेंगे अपने पैसे का और वो अपनी पढ़ाई को कंटिन्यू रखेंगे। छोड़िएगा मत, क्योंकि ऑलरेडी आप बहुत पैसे एक्सपेंड कर चुके हैं। पढ़ाई को कंप्लीट करिएगा, कोर्स को कंप्लीट करिएगा, छोड़िएगा मत। मैं और आप क्या ही कर सकते हैं। लेकिन हाँ, जब भी आपको मौका मिले कहीं सही चुनाव करने का, तो कोशिश करिएगा कि अपने तरीके से सही चुनाव करें, क्योंकि आपके साथ नहीं तो आने वाले बच्चों के साथ जो नेक्स्ट कोर्स करेंगे उनके साथ कुछ भला होगा। तो इसी वीडियो के साथ मैं अपनी बात समाप्त करता हूँ। जय हिंद, जय भारत। पढ़ते रहिए, खुश रहिए, आगे बढ़ते रहिए। जय हिंद।